प्रियंका ने पतिक को दिया है ये बेश कीमती तोहफा गुम होने पर सबसे ज्यादा दुखी होंगे निक बॉलिवुड अभिनेतरी प्रियंका चोपड़ा जोननस अपने पती निक जोननस के लिए हमेशा सोशल मीडिया पर प्यार गाहेर करती रहती हैं वही निक भी पत्नी के लिए प्यार का इजहार करने का कोई मौका नहीं छोड़ते हैं ऐसे में हाल ही में निक ने प्रियंका द्वारा दिये गए सबसे बेश कीमती उपहार के बारे में खुलासा किया है दरसल हाल ही में निक ने एक इंटर्व्यू में प्रियंका के बारे में बाचीत करते हुए कहा मेरी लाइफ में मोबाई फोन और स्लीपिंग मास्क सबसे जरूरी चीजों में से एक है इसके अलावा मेरी वाइफ प्रियंका चोपड़ा की दी हुई अंगूटी भी मेरी ले बहुत खास है यह एक बेशकीमती गिफ्ट है इंटर्व्यू में निक आगे कहते हैं कि यह अंगूटी मेरे जीवन की सबसे बड़ी उपलब्धी है क्योंकि यह किसी ऐसे व्यक्ती ने दी है जो मुझे बहुत प्यार करती है और मेरा बहुत ध्यान रखती है और मेरे साथ अपनी सारी जिंदगी बिताना चाहती है बता दें कि दिसंबर की शुरुआत में शादी को एक साल पूरा होने पर निक प्रियंका ने एक दूसरे को सोशल मीडिया पर बधाई दी थी गवर तलब है कि प्रियंका और निक ने जूतपूर के उमेद भवन से अपनी रॉयल वेडिंग की थी शादी के एक साल बाद हाल ही में इस बात का खुलासा हुआ कि प्रियंका और निक की शादी से उमेद भवन होटेल को तीन महीने की आमधनी हुई थी इसकी जानकारी इंडियन होटल्स कंपनी लिमिटेड के मुख्य कारेकारी अधिकारी और प्रबंध ने देशक पुनीत चटवाल ने अन्दी थी एक कारेकरम के दवरान पुनीत ने बताया कि पिछले साल एक और दो दिसंबर को प्रियंका निक की शादी हुई थी इन चार दिनों में प्रियंका और निक ने 3 करोर रुपे से ज्यादा खर्च कर दिये थे